Hi guys welcome to my channel तो काफ़ी टाइम से बहुत इनकन्सिस्टेंटली वीडियोस आ रही हैं और काफ़ी व्यूअर्स भी मेरे को ये बात के लिए कंप्लेंट कर रहे थे कि आपकी वीडियोस बहुत इनकन्सिस्टेंटली आ रही है। तो उसका काफ़ी वैलिड रीज़न ये था कि मेरे ट्वेल्थ के बोर्ड्स थे टर्म वन वाले तो पिछले तीन चार महीने से उन्हीं की तैयारी चल रही थी। लेकिन अब वो बोर्ड्स ख़त्म हो चुके हैं और अब होपफुली काफ़ी कंसिस्टेंटली वीडियोस आएँगी और काफ़ी अपडेट्स भी है जो मेरे को अपनी कार के बारे में देने हैं। और बहुत लोगों ने कुछ वीडियोस के लिए पूछा भी था कि इन पे वीडियोस बनाओ तो उस पर भी मैं बनाऊँगा वीडियोस। तो अब बात करते हैं इस वीडियो के टॉपिक के बारे में। तो काफ़ी टाइम पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने बोला था five things I hate about my V W Vento तो उसमें मैंने एक horn के बारे में भी बोला था। उसमें यह था कि मेरे को इनकी कॉस्ट कटिंग अच्छी नहीं लगी थी, जिसमें इन्होंने सिर्फ़ सिंगल टोन कर दिया था horn ड्यूल टोन नहीं रखा था। उसका रीज़न ये था कि जो horn था, वो कार की पर्सनैलिटी से मैच नहीं करता था। उस वो horn की साउंड मेरे को बड़ी फ़नी लगती थी और ट्रैफ़िक में भी हालाँकि लोग उसको सुनते थे, लेकिन इतना इफ़ेक्टिव नहीं होता था वो। ट्रैफ़िक में जैसे उसका काफ़ी लोग सुनते नहीं थे उसका तो मेरे को था कि इसका horn चेंज करवाना था। तो मैंने वी डब्ल्यू से जब कांटेक्ट किया तो उन्होंने बोला था कि उसकी एक्सेसरीज में इसका दूसरा टोन जो होता है मतलब इसमें इन्होंने अब हाई नोट लगाते हैं ये, और लोअर नोट जो है वो ये एक्सेसरीज में रखते हैं। तो इन्होंने बोला था कि इसमें कुछ नहीं होगा, सिर्फ़ लो नोट एक एक्स्ट्रा ऐड हो जाएगा और आपका horn जो टिपिकल जर्मन horn जो होता है, जो बड़ी गाड़ियों में भी आता है स्कोडा के या फिर वोक्सवैगन के, वो हो जाएगा। तो मैंने फिर वही जब मेरी कार ठीक होने गई थी, जो रिसेंटली मेरी कार का एक्सीडेंट हुआ था, उसके बारे में भी एक वीडियो आएगी वो अपडेट के बारे में। तो मैंने तभी इनसे अपना horn भी चेंज करने को बोला था Vento का। तो इन्होंने उस horn को चेंज कर दिया था और उसकी सिर्फ़ कॉस्ट इक्कीस सौ रुपये आई। और ट्रस्ट मी गाइस ये मेरे हिसाब से बेस्ट मॉडिफिकेशन है जो मैंने अपनी कार में करवाई है, क्योंकि इस horn से बहुत फ़र्क होता है। एक तो पूरी कार की पर्सनैलिटी बदल गई और ये horn उस horn से फार बेटर है। एक लो नोट ऐड होने से बिल्कुल ही horn अलग ही हो गया है। जैसे कहते हैं ना कि क्रेटा और सेल्टोस के horn से लोग डर जाते हैं। ट्रस्ट मी गाइस ये बाप है उनके हॉर्न्स का। इतना सही horn है ये। इसका बाइकर्स पे मारोगे तो बाइकर्स पे मारना थोड़ा केयरफुली होता है, क्योंकि बाइकर्स डर जाते हैं इस horn से और लोग इस horn को सुनते हैं क्योंकि ये बहुत तेज़ horn है। अब मैं आपको थोड़ा सा इसका डेमो देता हूँ horn का कि ये कैसा सुनने में लगता है। तो गाइज़ अब आप इसके horn को सुनना, कितना तेज़ horn है ये। तो गाइज़ जैसा कि आपने सुना, ये बहुत ही तेज़ horn है। जो पहले आता था, उससे फार बेटर horn है ये, जो पहले मेरी कार में लगा था और लोग इसको सच में सुनते हैं गाइस ट्रस्ट मी। और कोई अगर सोच रहा है कि ये horn लगवाने का तो डेफिनेटली I will recommend कि आप इसको लगाओ अपनी वोक्सवैगन की कार में, जिसमें भी, क्योंकि कंपनी फिटेड ही आता है इसमें कोई आफ्टर मार्केट नहीं होता। लेकिन अब मुझे समझ आ रहा है कि लोग क्यों लोग ये horn अपनी दूसरी कार में भी लगाते थे। मतलब जनरली वोक्सवैगन नहीं, और गाड़ियों में भी लोग लगाते हैं ये horn, क्योंकि गाइस ये बहुत तेज़ horn है और सामने वाला बंदा डर जाता है इस horn को सुन के। और हाई स्पीड में भी काफ़ी काम आता है, क्योंकि अगर आप हाई स्पीड में और अगर दूर आपको कोई गाड़ी दिख रही है तो आप इसको horn को बजाओ और सारे सुनेंगे आपको, कोई हिलेगा नहीं अपनी जगह से।
तो ये बहुत सही horn लगा और आप मुझे कमेंट्स में बताना कि आपको कैसा लगा ये horn और ये अपग्रेड कैसा लगा आपको कि ये नेसेसरी था या नहीं। मेरे हिसाब से तो ये बहुत नेसेसरी अपग्रेड था और किसी को अपने horn से परेशानी है नए वाले वोक्सवैगन के तो उन्हें भी करना चाहिए। जैसे कि टाइगन और कुशाक का horn गाइस बहुत ही बेकार है, बहुत ही बेकार। मतलब जो मेरी रैपिड थी 2012 की, उनसे भी बेकार है। वो तो लगता ही नहीं कि वो वोक्सवैगन का horn भी है या नहीं। लेकिन उन्हें भी मैं यही रिकमेंड करूँगा कि उन्हें अपना horn इससे, इस पर करवाना चाहिए अपग्रेड, क्योंकि ये पर्सनैलिटी भी बदल देता है पूरी कार की। अब ये इसकी पर्सनैलिटी पे डेफिनेटली मैच करता है और आप इसके साउंड सुन के आपको पता चल गया होगा क्यों ये क्रेटा और सेल्टॉस के भी horn का बाप है, क्योंकि बहुत ही तेज़ horn है। और मेरे को पता नहीं कि माइक्रोफोन जस्टिस कर पा रहा होगा या नहीं, लेकिन trust me guys, in real life लोग डर जाते हैं इस horn को सुन के। इसे थोड़ा इसको केयरफुली भी यूज़ करना होता है, क्योंकि अगर आप ज़्यादा बाइकर्स पे मारोगे तो वो डर जाते हैं, फिर वो थोड़ा सा परेशान हो जाते हैं और वो अपना डिस्कम्फर्ट दिखाते हैं। तो यही थी गाइज आज की वीडियो और यही था अपडेट की मैंने जो horn मैंने बात करी थी अपग्रेड करने की वो कैसे रहा। बाकी अब अगली वीडियो में मैं बताऊंगा कि इसका जो रिपेयर कॉस्ट क्या थी और कैसी रिपेयर हुई कार का जो मेरे एक्सीडेंट हुआ था, उसके लिए भी चैनल को सब्सक्राइब करना और, और स्टे ट्यून रहना। बाकी अभी के लिए बाय।